नमस्कार दोस्तों, IGNOU के तरफ से अलग अलग प्रकार का जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन दिया गया है, जो अगस्त परीक्षा को लेकर बड़ी अपडेट और बड़ी खुशखबरी दिया गया है। इन सारी सभी बातों पर जो है दोस्तों एक एक करके हम चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे। सबसे पहले यहाँ पर टर्म एंड एग्जामिनेशन रिजल्ट के बारे में चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर बताना चाहेंगे कि एक नया अपडेट आ चुका है 9 जुलाई का। तो जो भी कैंडिडेट अपने रिजल्ट को देखना चाहते हैं 10 डिजिट का एनरोलमेंट नंबर डाल कर सबमिट वाले बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। उसके अलावा जो रिवोल्यूशन का रिजल्ट है वो भी आ चुके हैं। तो जो भी कैंडिडेट 9 जुलाई को अपना देखना चाहते हैं वो उनका अपना एनरोलमेंट नंबर डालकर 10 डिजिट का सबमिट वाले बटन पर क्लिक करके रिवोल्यूशन का भी रिजल्ट देख सकते हैं। इसके अलावा ग्रेड कार्ड का भी एक नया अपडेट आ गया, तो जो भी कैंडिडेट अपना ग्रेड कार्ड को चेक करना चाहते हैं अपना ग्रेड कार्ड आसानी से चेक कर सकते हैं, अपना जो है प्रोग्राम को सिलेक्ट करके एनरोलमेंट नंबर डालकर चेक कर सकते हैं। और इसके अलावा आप सभी का एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि वो 13 जुलाई तक कर दी गई है। यहाँ पर दिखाना चाहेंगे दोस्तों 12 जुलाई लिखा गया है, लेकिन यहाँ पर एक बड़ा नया अपडेट है कि आपका जो है 12 जुलाई नहीं बल्कि 13 जुलाई तक किया गया, यानी एक दिन और एक्स्ट्रा समय आपको दे दिया गया। जैसे कल का जो अपडेट में वो 12 जुलाई था, लेकिन आज एक दिन और एक दिन बढ़ा दिया गया, यानी अब आप 13 जुलाई तक अपने फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। यह बहुत ही ज़बरदस्त खुशखबरी। इसके अलावा दोस्तों एक ऑफिशियली यहाँ पर देख पा रहे नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसमें जो अगस्त का परीक्षा को लेकर यहाँ पर जारी किया गया। देख पा रहे हैं यहाँ पर जो जुलाई है वो 3 जुलाई को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था। उस नोटिफिकेशन में यह बात कहा गया था कि आप सभी का जो परीक्षा है वो 3 अगस्त से होगा और जो फाइनल ईयर स्टूडेंट या फाइनल सेमेस्टर के हैं, चाहे मास्टर डिग्री हो, बैचलर डिग्री हो, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा या डिप्लोमा या सर्टिफिकेट प्रोग्राम हो, सभी स्टूडेंट के लिए जो है यह जो परीक्षा होने वाले टर्म इन एग्जामिनेशन। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे कि किन लोगों का यहाँ पर जो है परीक्षा होगा। तो यहाँ पर कुछ चार्ट के द्वारा बताया गया है कि किन लोगों का यहाँ पर एग्जामिनेशन लिया जाएगा। तो यदि आप मास्टर डिग्री प्रोग्राम में हैं, यानी कि मिनिमम अगर 2 साल का कोर्सेस है और अगर आपने अपना नामांकन जो है यानी कि एडमिशन के बारे में बात करेंगे जुलाई 2019 में एडमिशन लिया होगा या उससे पहले लिए होंगे तो आप एलिजिबल है आप परीक्षा देने के लिए। इसके अलावा दोस्तों बैचलर डिग्री में हो चाहे बीसीए का कोर्स में हो, तो अगर आपने अपना एडमिशन 2018 में लिए होंगे या उससे पहले लिए होंगे तो भी दोस्तों आप इस परीक्षा को देने के लिए एलिजिबल हैं। इसके अलावा bachelor degree programme, master degree programme जितने भी हैं यहाँ पर दोस्तों जो चार्ट लिखा गया उन सभी को भी यहाँ पर परीक्षा दे सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो भी M B M B A course किए होंगे उनको भी यहाँ पर परीक्षा जो है देने के लिए बात कहा गया। ये सारे के सारे कोर्सेज तो आप यहाँ पर देख लें, इन सारे कोर्सेज का जो परीक्षा है वो अगस्त महीने में ही होने वाला है। उसके अलावा दोस्तों सबसे खास और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि इंटरमीडिएट स्टूडेंट के लिए है वो सबसे तीसरा नंबर का पॉइंट पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है दिया गया है। इंपॉर्टेंट इस बात को दिया गया है कि जो भी एग्जामिनेशन होने वाला था अगस्त में या जून 2021 का जो परीक्षा है वो अब यहाँ पर दोस्तों टर्म इन जून 2021 का परीक्षा नहीं होगा, यानी फाइनली कैंसिल कर दिया गया, यानी रद्द कर दिया गया। जो भी कैंडिडेट सी बी सी एस के बेस्ट में आते हैं, जैसे बी ए जी प्रोग्राम हो चाहे बी एस सी जी है, बी कॉम जी है, सारे का सारे यहाँ प्रोग्राम कोड देख लें। अगर इनमें से कोई भी अगर आपका एक प्रोग्राम कोड भी है तो आपका परीक्षा अब नहीं होगा, बल्कि आपका परीक्षा दिसंबर 2021 में लिया जाएगा। लेकिन दोस्तों एक बात यहाँ पर बताना चाहिए, इसी प्रकार से जस्ट पिछला साल भी हुआ था कि नोटिस जारी किया गया था कि परीक्षा जो है दिसंबर में लिया जाएगा, लेकिन जब दिसंबर महीना आया, आते आते एक promote का जो है IGNOU के तरफ से नोटिस जारी कर दिया गया था, जिसमें promote से रिलेटेड जो है रिगार्डिंग जो है सारे के सारे चीज़ें बताए गए थे कि आप सभी का जो परीक्षा नहीं होगा, बल्कि सभी विद्यार्थियों को बिना कोई कंडीशन के promote कर दिया जाए जाएगा। इस प्रकार से जो है एक नोटिस जो है जारी कर दिया गया था। तो आप सभी चिंता ना करें, हम लोग लड़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो तो सीधा का सीधा समय का बर्बादी है। इससे अच्छा promote कर दे, अदरवाइज परीक्षा अभी ले। आप क्या चाहते हैं, परीक्षा अभी होना चाहिए या दिसंबर में होना चाहिए, या आप क्या कंडीशन देना चाहते हैं? परीक्षा अभी लो नहीं तो promote करो, परीक्षा अभी लो नहीं तो promote करो। अपना विचार जरूर शेयर करिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। नीचे कमेंट में ज़्यादा से ज़्यादा भरिए ताकि IGNOU का मैनेजमेंट को देखे और इस वीडियो में देखे कि हाँ काफ़ी स्टूडेंटों का प्रॉब्लम है, इससे अच्छा हम सभी को promote कर देते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है सिर्फ और सिर्फ समय का बर्बादी होगा। बहुत सारे स्टूडेंट इंतज़ार करते हैं कि हमारा परीक्षा जो है हो जाए तो अच्छी है। तो ये थे आप सभी के लिए। इसके अलावा दोस्तों चौथा पॉइंट में यह भी मेंशन किया गया है कि जो भी कैंडिडेट यहाँ पर प्रैक्टिकल के रिगार्डिंग जो थे वो आप जो है रीजनल सेंटर की वेबसाइट से वहाँ से आप जो है जान सकते हैं कि आपका परीक्षा जो है कब है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो भी टर्म इन एग्जामिनेशन के इंटरमीडिएट सेमेस्टर हो या ईयर्स के स्टूडेंट हो, मास्टर डिग्री हो चाहे बैचलर डिग्री प्रोग्राम जो जून 2021 में जो किया गया था शेड्यूल, उसको पोस्टपोन करके दिसंबर 2021 में कर दिया गया। ये आपको ऊपर में ही बताया गया। उसके अलावा दोस्तों जो भी कैंडिडेट अगस्त में अगर अपियर नहीं हो पाते, जैसे कि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि अगर हम अगस्त में परीक्षा नहीं देंगे तो दोबारा कब दे सकते हैं, तो दोबारा दोस्तों आप दिसंबर 2021 में जो है दिसंबर 2021 में इसकी परीक्षा दे सकते हैं। और जिसकी रजिस्ट्रेशन की वैलिडिटी जो है जून 2021 में ख़त्म हो रहे थे उसको भी एक्सटेंड करके दिसंबर 2021 तक कर दिया गया। तो यह भी एक बहुत ही गुड न्यूज़ है सभी विद्यार्थियों के लिए कि आपको छः महीना का और यहाँ पर दे दिया गया। अगर आपका फ़ी, अगर किसी भी प्रकार का कोई भी फ़ी अगर आप पेड कर दिए गए हैं, सबमिट कर दिए गए जून 2021 को लेकर, और वो परीक्षा दोस्तों no examination in conducted in August September. मान लेते हैं कि अगस्त सितंबर में परीक्षा अगर कंडक्ट नहीं होता है तो ये ये परीक्षा दोस्तों आगे की ओर एक्सटेंड कर दिया जाएगा, यानी जो भी फ़ी होगा वो, वो आपका अगले सेमेस्टर के लिए पेड कर दिया जाए। यानी कि इग्नू दोस्तों अभी भी यह बात पर अड़ी हुई है कि हो सकता है कि आपका परीक्षा रद्द हो जाए। तो यहाँ पर लिखा है no examination conducted in August September 2021, अगर कंडक्ट नहीं होता है तो आपका फ़ी को आगे भी बढ़ाया जाएगा। ये एक बहुत ही ज़बरदस्त खुशखबरी सभी विद्यार्थियों के लिए। तो ये थे दोस्तों आप सभी के लिए कुछ ऑफिशियली तौर पर नोटिफिकेशन। अब आप यहाँ पर एक मुद्दे पर हम बात करेंगे कि यहाँ पर दोस्तों आप बताइए कि यहाँ पर जो किया गया है सभी विद्यार्थियों को जो परीक्षा को कैंसिल करके दिसंबर में लटका दिया गया है, ये सरासर गलत है हो रहा है इग्नू के स्टूडेंटों का। और एक बात हम बताना चाहेंगे, इग्नू के स्टूडेंट में एकता नाम का कोई चीज़ नहीं है। उनको बोलते हैं कि कमेंट करिए तो वे सभी विद्यार्थी बिल्कुल भी कमेंट जो है नहीं करते। ये सबसे दुख भरी कहानी है दोस्तों इग्नू के स्टूडेंटों के साथ, जो कि इग्नू के स्टूडेंट एक साथ नहीं होने के कारण ही इग्नू की मनमानी होती है। अब आप नीचे कमेंट करिए क्या यह जो है मनमानी है, ये आप जुल्म जो है सहते रहेंगे, जैसे जैसे इग्नू कहेगी वैसे वैसे आप करते रहेंगे, या आप भी अपनी कुछ बातें रखना चाहेंगे इग्नू के समझ। एक बार इग्नू को सभी विद्यार्थियों से ज़रूर पूछना चाहिए कि हम इस तरह से करके कंडक्ट करवा रहे हैं, परीक्षा को रद्द करवा रहे हैं, तो आप क्या चाहते हैं। इस बात को लेकर इग्नू को ज़रूर एक बार सभी विद्यार्थियों से बात जो है करना चाहिए था। लेकिन, लेकिन ऐसा कोई भी बात जो है इग्नू नहीं कहती है, डायरेक्टली वो अपने मर्जी से जो है एक्सटेंड कर देती। यह बहुत ही ख़राब है। अपना विचार जरूर कमेंट करिएगा दोस्तों। इसी प्रकार से नई अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ नई जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।